KCN TV में आपका स्वागत है। मैं हूं मोनिता वर्मा। आइए डालते हैं आज की ताजा खबर पर एक नजर।
जोरापोखर थाना क्षेत्र अंतर्गत आजाद नगर से एक नाबालिग युवती को बहला फुसलाकर पड़ोस के ही एक युवक द्वारा भगा ले जाने का मामला प्रकाश में आया है। KCN TV चैनल के कार्यालय में युवती के पिता बालकिशुन तुरी सब परिवार पहुंचे और पूरे घटनाक्रम की जानकारी दी। कहा गया कि जोरापोखर पुलिस कानूनी कार्रवाई करते हुए मेरी पुत्री को मुक्त कराने की कृपा करे। इस घटना के बाद युवती की गुमशुदगी का मामला थाना में दर्ज कराया गया था, पर बाद में पता चला कि पड़ोस के ही बाबूलाल यादव का पुत्र आकाश यादव भगा ले गया है। घर वालों से पूछे जाने पर अभद्र व्यवहार और मारपीट भी की गई, जिससे परिवार दहशत में है। आइए सुनते हैं पीड़ित की कहानी उन्हीं की जुबानी, सिर्फ KCN TV चैनल पर। आप बने रहें KCN TV चैनल के साथ, हम बने रहेंगे आपके साथ। ताज़ा और एक्सक्लूसिव खबरों के लिए KCN TV चैनल को करें सब्सक्राइब, टाइप करें KCN TV twenty four into seven और बेल आइकन दबाएं। क्या नाम हुआ आपका?
बालकृष्ण तुरी।
कहाँ रहते हैं?
आज़ाद नगर।
क्या घटना घटी है आपके साथ?
हमारा लड़की लेके भाग गया है।
क्या नाम है लड़की का?
लड़की है बबीता कुमारी।
कौन लेके भागा?
आकाश।
पूरा नाम क्या है उसका?
आकाश यादव।
उसका पिता का नाम?
बबलू यादव, बबूलाल यादव।
अच्छा, वो कहाँ रहता है?
आज़ाद नगर में।
अच्छा, ये किस दिन की घटना है?
ये सोलह तारीख को।
तो आप उसके बाद उसके घर गए थे पूछने के लिए?
जी।
तो क्या हुआ फिर?
ये बोला कि तुम लोग भागो, यहाँ भीड़ मत लगाओ ना, हम लाठी चार्ज कर देंगे।
कौन बोला?
इसका बच्चू बच्चू कुमार।
बच्चू कुमार बोले।
अच्छा अच्छा, तो आप क्या चाहते हैं अब?
चाहते हैं हमारा लड़की बोले, यही बोलने की है कि लड़की कहाँ पर है, सब ला के हाजिर करो। बोला हम कहाँ से हाजिर करें?
लड़का कहाँ पर है? लड़का कहाँ है? हम पूछने गए।
लड़ लड़का पूछने की है।
तो क्या बोला कि हम नहीं जानते हैं?
नहीं जानते हैं।
और मारपीट करने लगा?
हाँ।
हाँ, लाठी चार्ज करने लगा।
अच्छा, तो यानी कि आपके लड़की का अपहरण भी किया और जो है आप लोगों के साथ मारपीट की
हाँ,
हाँ।
घटना को भी अंजाम दिया।
मारपीट की अंजाम।
बोला कि भागो यहाँ से। बोल भागो, तुरिया है, ऐसे है, छोटा जात है।
पुलिस प्रशासन से आप क्या चाहते हैं?
पुलिस के शासन।
पुलिस प्रशासन से आप क्या चाहते हैं? आपकी बच्ची बरामद हो करे पुलिस?
हाँ, पुलिस को।
अच्छा अच्छा।
बहुत बहुत धन्यवाद KCN TV चैनल से बात करने के लिए। आपका
तारा देवी।
आप लड़की की कौन है?
माँ है।
ये बताइए, लड़की अपने साथ है कुछ ले भी गई है क्या?
हाँ, नाक के था सोना के, और कान में था सोना के, और पायल था चांदी के, और गला के सिकड़ी।
अच्छा, पैसा वैसा भी?
हाँ दस हजार।
दस हज़ार।
अच्छा अच्छा। तो ये जो है आपको भागने के बाद में कोई फ़ोन वोन आया है?
कुछ नहीं।
नहीं कुछ नहीं।
कोई पता नहीं है?
नहीं।
कोई पता नहीं।
अच्छा, चलिए ठीक है।
आज के लिए बस इतना ही। हम फिर मिलेंगे नई और एक्सक्लूसिव खबर लेकर। KCN TV की पूरी टीम को दीजिए इजाजत। नमस्कार।